हेलो वेलकम बेक दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चनल इंग्लिश प्लिक्स पर मैं हूँ आपका दोस्त तीपक जायस्पास और आज की स्वीडियो में हम आपके क्लास 12 से लेटेड ग्रामर को कंप्लेट करेंगे यानि क्लास 12 में आपसे जो येर 2022 और 23 में ज कौन से नियम यहाँ पर लगते हैं जिससे और भी एक्जाम पर जीति आपके एक्जाम में आते हैं तो आप बना पाएंगे इहाँ पर हम फिल फूरती करने के लिए उनको फिल करने के लिए नहीं आए हम ड़िए डिक्टिट को सिर्फ बनाना आए है हम समझेंगे कि यहां पर यह option suitable क्यों नहीं है यह option suitable क्यों नहीं है और क्या होना चाहिए था यह सब हम देखेंगे तो यहाँ पर आपका question number six जो दिया वा था 2022-23 के yearly वाले paper में तो एज़ीटीज में लिखा है यहाँ पर fill in the blanks choosing the correct option वीडियो को एंटर गरूर देखेगा यहाँ आपको explain करने के correct option यानि आपको यह जो correct option है इन में से कोई एक इनका यूज करके इस fill in the blanks और रिक्तिस्तान को आपको भरना है दब वोई the birds almost every day तो जो लड़का है बर्थ को क्या करता है प्रित्तिक दीन जो हो केज करता है तो यहाँ पर दिये गए हैं केज केचेस केचिंग और कोड देखा जाए तो यहां पर वर्वी की फॉर्म से यह वर्वी की 4th form है यह वर्वी की 5th form है यह वर्वी की base form जो की 1st form है और यह वर्वी की 3rd form है तो आपको यह पता होना चाहिए कि दो ही ऐसे टेंज है जैसे कि यह देखा जाए तो एक present का indefinite और एक past का की गपर अफर्मेटी होता है जिसको आप असर्टिव सेंटेंस यह पोजेटिव सेंटेंस इसमें कभी संप्पल सेंटेंस भी कह सकते हैं यह जो होता है होती कि या तो हमारा टेंस जो है वो प्रिजेंट का इंडेफिनेट है या पास का इंडेफिनेट है वो लड़का जो कि आपको दिख रहा कि सिंगुलर है तो सब्जेक्ट वर्व कौन कोड या सब्जेक्ट वर्व एक्रिमेंट यह सा कहता है कि यह आपका सब्जेक्ट जो कि सिंगुलर है तो उस लड़का प्रतिक दिन जो है वह बड को फगड़ता है अब आप भी कहेंगे कि यहां प्रत्तिक दिन की बात हो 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 यहां प्रत्तिक दिन की यामपल देखते हैं, second है आपका I think it rain today, मैं सोचता हूँ कि आज बारिष हो सकती है, आप सोचते हैं, कोई बात नहीं सोच सकते हैं, लेकिन जब आप सोचते हैं कि आज बारिष हो सकती हैं, तो इसमें संभावना व्यक्त हो रही है, और जब possibility के हम बात करते हैं, तो possibility के लिए model word में, आपके पास सिरफ एक ही model word है, वह है में, इसका यूज आप करते हैं, purpose के लिए, possibility के लिए, परमिशन लेने के लिए, take Evolution होता है, grant permission, याणि permission देने के लिए, आप के लिया आप का use करते हैं, परमिशन देना है, तो के लिए तो के लिए का, जब आप आप पोसिबिलि के संभावन नहीं बहुत कम है तो यहां बड़ा हम में का यूज़ करेंगे पोसिबिलिटी के लिए तो चली हम में तो लगा देते लेकिन इसके बाद और भी इनको समझते हैं आपको मस्ट है केन है और कांट है जहां पर आप केन खाला सकते हैं जहां पर आपको बतानी हो ability अ सकता है ? नहीं must, कोई भी चीज जिसमें आपका compulsion हो, मजबूरी हो जहाँ पर आपको मजबूरी दीखे, वहाँ पर आप क्या लगाते है ? मजबूरी लगाते है तो किया आप पर मैं सोचता हूँ कि आज बारे सोचते हैं मजबूरी न ज़रा रहे नहीं तो मजबूरी में जो काम आपको जरूरी करना है, जिसको नहीं करने पर कोई नुक्सान हो सकता है, या आपको टेक्स फाइन करना पड़ सकता है, या कोई काम आपको जरूरी करना है, क्योंकि उसके में आपको marks नहीं मिलेंगे exam में, या आप कोई काम करते हैं, जिसमें आप ability को बताते हैं परमिसन देते हैं तो आप केन का यूज करते हैं नहीं करते हैं तो केन नाट का यूज करते हैं तो आप यहाँ पर यह सभी नहीं बता रहें इसलिए option आपका हो जाएगा में मैं सोचता हूँ कि आज बारी सो सकती है क्योंकि हम यहाँ पर possibility बता रहे हैं और possibility में हमेशा मेका यूज होता है क्लियर इट क्वेशन अबर ठाट देखिए दिर आर प्रीशेस बुक्स इन द लाइबरी लाइबरी में मुल्यमान किताबे हैं वह भी सी बात है किताबे सभी मुल्यमान होती है आपके पास यहाँ पर option दिए मच एनी सम और इच देखा जाए तो यह सभी इटरमाइनर है और इटरमाइनर वह सभी सब्सभी होते हैं जो कि किसी भी नाउन्स के सामने लगकर या उसके front में आकर उसको डिटरमाइन करते हैं कि आपके जो नाउन है वो कहसी है प्लूरल है उसके बार इताती है तो Determiner जो होते हैं इनमें साब को लगाना याद होना चाहिए कब कहा लगता है तो देखा जाए तो यहाँ पर यह मुल्लिवान किताबे है किसके बारे में बात हो रही है मुल्लिवान किताबों के बारे में बात हो रही है किताबे जो कि noun है, इसके बारे में बताया गया कि यह मुल्लिवान है, हमें determiner लगाना है, जो कि noun के लिए लगता है तो precious को देखकर आप कोई भी इसमें से नहीं लगाएंगे, आप books को देखकर लगाएंगे book आपको यहाँ पर दिख रहा है plural countable noun, यानि किताबे जिनको आप गिन सकते हैं, और यह बहुँ अचन रूप है, book जो कि आपका singular countable noun है क्योंकि singular है, जिसको हम गिन सकते हैं, एक, दू, तीन कर सकते हैं वहीं books, plural है, बहुत सारे किताबे हैं, तो बहुत सारे किताबे हैं, तो आपका rice, sugar, gold, money, hair, information, etc, इसे बहुत सारे सब्दे हैं, जिनको हम गिन नहीं सकते हैं, इनके हम quantity बताते हैं, तो इनके लिए हम लगाते हैं, मच, ए नहीं कब लगाते हैं, जब आपका sentence या तो negative हो, या फिर interrogative हो, sentence हाब का positive है, यहाँ पर कोई भी negative या interrogative वाली बात कहीं नहीं है, और आप यहाँ पर full stop देख सकते हैं, तो यहाँ पर any नहीं आएगा, यह uncountable noun के साथ आता है, लेकिन book तो countable है, तो यह दोनों नहीं आएंगे, अब आपके पास sum बजता है किताब मुल्यवान है, सभी किताब किताब मुल्यवान होती है, लेकिन यहाँ पर some books, each जो होता, अपने बात, जो भी noun लेता है, उन noun each के बात जो आता हो, singular आता है, क्योंकि अपने आपके बात जो noun प्रीजियस मुल्यमान तो यहां पर आपका सही ओपसंट जो हो जाएगा वह रहेगा आपका सम क्या रहेगा सम इस क्यों नहीं आएगा क्योंकि अपने बाद हमें सांगुलर को लेता है और यहां पर सिंगुलर नहीं है आपको क्लियर होंगे हम नेक्स एक्जामपल की तरफ चलते हैं यदि आपको डाउट है तो आप उसे कमेंट बोक्स में पूछ सकते हैं आपको सीखने को मिल रहा होगा इसमें कि कुछ नया भी है ऐसा नहीं किसे नहीं आप फेल करके बतारें कि कौन सा अप्संट शूटेबल है वी आर गूइंग आप देख रहे हैं कि यहां पर यहां पर हो गई अब आपको यहां पर वर्वे की फॉर्ट फॉर्ट फॉर्म ल दूस्य वर्ब डारेक्टन आती नहीं तो यह को इन्यम लेगा एक वर्वे बाद दूस्य वर्ब आपको लगाया कोई फॉर्म लगाना है तो तो के साथ लगेगी तो कि बरुउर्वे बाट फॉर्ब आ पकी देकिनि हो लेड़ी जीरन फॉर्म में हैं हम एक और पॉर जीर किसी भी प्लेश जो कंदेशा हो इसाँ फ्लेश हेलों 6 या आप उसको लारज प्लेशेहे बोल सकते हो लारज रदन बताते हम लारज प्लेश हो तो बड़े प्लेश का आगे हमें सیका इन लगाते हूं तो हम 8 लगाते हैं छोटे इस्थान पर एक निश्य समय में definite time में और आपने दियान पूरक देखने में front to front देखने में 8 का यूज़ करते हैं वह इन का यूज़ करते हैं किसी बड़ी जगा के लिए जिसकी यह है तो आपका अस्वाप्शन है in 8 into on ओन कब लगाते हैं जब कोई वस्तू है जिसकी टेवल है इसके ऊपर कोई वस्तू रखी हुए हुए और यह आपस हमें टच हो रही है तो मैं कह सकता हूँ यह मांली जेवल है तो दीज बॉल कर रह रहे है यहीज अब लेकिन इसर्ट रहे है इस टेवल है किस यह इस टेवल रहता है किस पर दिल्ली में रहता है ना कि दिल्ली पर रहता है और नहीं आएगा इंटो जब हम गतिमान आवस्ता में एक आवस्ता दूसरी आवस्ता में प्रवेस्ट करते हैं जैसे कि केट जंप इंटो दे वेल जो बिल्ली है वो कुए में कुदती है तो उसमें एक मोशन आ जाता है और उसके अंदर हो समाज आती है तो यह भी नहीं आएगा एट छोटे स्थानों के लिए आता है तो बच्चा क्या आपके पास इन हलाकि मैं आपसे करवाना चाहता था लेकिन मैं नहीं कर दिया दे टेंपल इज दे मिडिल आप दे रिवर जो टेंपल है वो नदी के बीच में है एट छोटे स्थानों के लिए आता है इंटो जब आप गतिसी लवस्ता में हो और आप कूद रहे हो किसी भी चीज में आप एक मंदीर है वो मिडिल में है नदी के तो उसमें अंदर समाय हुआ नहीं है नहीं तो हमें दिखते ही नहीं तो इंटो में आएगा अब नधि के उपर ये क्या आपको सम्झना लिए निए लेट्स को टु मार्केट चलते हैं अब यहां ते की sentence होता तो let's go market इसा हो सकता था लेकिन where my father has put up stall उस market में चलते हैं market कौन सा है जहां पर मेरे पिताजी ने क्या लगाई यह इस टोल लगाई है दुकान लगाते ने हुज वीच यह सभी रिलेटिव लाज को दर साते हैं तो जो नाउन मार्केट है यह जगह के बारे में वेयर बता रहा है तो कहीं न कहीं इस मार्केट को यह वेयर कर रहा है कि चले हम सब वहां चलते हैं जहां पर मेरे पिताजी की श्यृण है तो यह उसमें से आपको कोई 5 करने थे यानि 5 करने थे हर एक जो है 5 मार्क्स केरी करता है ऐसे प्रेक्टिस करने से आप अच्छे से कर पाएंगे अभी हमार पर इतना टाइम नहीं होता कि हम सभी नियम यह रूल्स को देखें लेकिन फिर मैं कोशिस करता हूं कि आपको सब कुछ कव और करवाद में क्वेस्टन नमबर सेवन आपका था कि डूए डारेक्टेड जैसा कि निर्देश दिया गया वैसे आपको यहां पर उनका पालंग करना अब यहां पर आपको एक दो सेंटेंज दिये गया है कोई 5 करने हम सारे करेंगे सीता डज नाट सिंग सीता नहीं गात करके आपको सेंटेंज को जोनना है तो इसका मतलब होता है ना तो ना यहां देखे सीता ना ही गाती है सीता नाही नासती है जब उनको कंबाइन करेंगे तो सीता ना तो गाती है और सी ना ना गाती है और ना ही नास करती है तो यह हम ना इदर नों यहां पर लगा सकते हैं कि क्योंकि ओलर यहां पर देखिए डज्णॉट और दिख रहा है और इसका मतलब भी नेगेटिव बता है ना अर्फ ना ऺचा भी आपि में तो वहरी इस बात है यहांपर ना दिखनें आपको नहीं डिखनेंगे नहीं mi गाती हुंभज और नहीं है तो हम इर पहटा देंगे इनको रिमूब करना पड़ेगा और इसकी पहले मैं आपको कि नाइदर नौर होता है, जिसका मतलब कि ना तुना होता है, एक तो आपका नाइदर नौर, इसके बाद कुछ आता है, एक आपका आइदर, और यहाफर और, इसका मतलब होता है, या तो या, दोनों में से कोई एक चीज, दोनों में से कोई भी नहीं, और इसका मतलब होता ह अगर आप नाइधर के बाद भी चाहिए अगर बाद यहां पर लगाना है अगर अगर मैंने नाइधर यहां पर लगाEP isnt ऑनभि भी फहले लगाओंगा इसके लिए कंडिशन यह है कि यह यह बोनों डिफेरेंट होना चाहिए Alb12va होना दोनों वर्वे चाहिए होनों दोना सब्जेक्ट चाहिए जो दोनों चीज़े हैं एक ही जैसी होना चाहिए लेकिन जैसे कि यहां पर यह सीता लिखा है अब मैं यहां पर सीता लिख देता हूं यहां सी लिखता हूं तो क्या फर्क पड़ता है यह इसका ही तो नाइदर और नौर यूज कर सकते हैं लेकिन इसके पहले नहीं कर सकते हैं क्योंकि यह सीता है अगर यहां पर राम होता है यहां पर स्याम होता तो नाइदर राम नार स्याम मैंसा लगा सकता था नाइदर राम नार स्याम ऐसा क्योंकि एक सब्जेक्ट यह है नाइदर के आपको समझना होगा कि यहां पर आपको लिखावा था सीथा डज नोट सिंग यहां पर लिखा होता है कि अंपको यहां पर नाहीं अधे सीथा लगाना है था यहां पर यहां देखेंगच को ऑफ कि यहां के नाहीं पर नहीं स्केवि कुझे नाहीं अ Zac यह sentence आपका affirmative बन जाएगा कैसा बन जाएगा अफर्मेटी रूप में जाएगा तो सीटा नाइधर जब अफर्मेटी बनता है तो सब्जेक्ट जो कि आपका singular है तो इसके साथ बारो भी कैसी आएगी singular आएगी तो सीटा नाइधर सिंग्स यहाँ पर क्या लगा दिया हमने एस लगा दिया singular सब्जेक्ट के साथ बारो भी कैसी आए कि singular आएगी क्योंकि इसमें से हेल्प्रिंग अप क्या हो गई है रिमूव हो गई है डजनाट था तो हमने एस अटा कर इसको इसा लिखा था तो और यह नोर के बाद हमने क्या लगाई अगर है सब्जेक्ट आएगा यहां पर एडवर आएगा ना उना आएगा तो इसलिए आपको कभी नई यहां लगाए तो जो चीज़ें लें उनमें क्यों लगाएं इनको तो हट नहीं है कि नाइधर की वैस है तो सीटा नाइधर सि हो गए य zucchini वर्फ हो गए वर्बी के फैस्टों में यहां पर लगा है यहीज इस इसके बाद में घया हमाने क्या पडाते हैं हिंदी पडाते तो अब आपको यहां देखता यह डैध्लーピर्बल वाला हो गया कि हमिंदी पडाते हैं तो आप दू तरीक Лना लाते बना सकते है को साथ में आपको subject मिल गया भाद Π्रेले पहिजानना पड़ता है कि ऐसे प्रजेंट का इंडेफिनेट है प्रजेंट का इंडेफिनेट कैसे पहिजाना आपने वर्ब में यह से इस लगा है तो प्रजेंट का यह हिंदी जो कि सिंगूलर है तो इसके एकोडिंग इस अमर में इस किया आजाएगा आपके पास इस टी ओ यूज यू जी एस टी वर्बे की थट कर्फों मातिये पेसिव वस्ट माले वर्बे की थट फों हिंदी इस टोड़ बाई । टोडू वाय कि मीश्टर गुप्ता हिंदी लिएंधी लिखना पड़ेगा फिर आपको टोड किसको पड़ा जा आती हैं हमें जम यहां पर आपको लगाना है कि अब हमिन यी ज् mushed लेक्ट है एक फिस्ट ऑबजेक्ट होगे आपका यह सेकंड उब्जेक्ट होगे आपका तो फिर आपको दोनों में से एक को आगे लेकर बनाना पड़ेगा आप अजब भी बनना सकते हैं जिसे असको हम क्या लखते हैं वी फिर हम बनाएंगे वी आर टोट हिंदी बाई मिस्टर गुपता यह अपर दो तरीके हो गए पहले अब्जेक्ट को आगे लेकर आजाओ या फिर आप इस अब्जेक्ट को आगे लेकर आजाओ हमने असको आगे लेकर आए और पहले हम हिंदी को आगे लेकर है तो हिंदी टोट टो टूट अस बाई मिस्टर कुपता आप दो तरीके सब्सक्राइब को बना सकते हैं तो डबल औब्जेक्ट वाला है आप कि बात कर धितान रखना आए और अर्ब की थाट फर्म आएगी तो अब यहां पर देखिए इसको हम डॉंट भी लिखते हैं सोटकट में वर्क प्रोपरली यदि भी ठीक तरीके से खारी नहीं करते हैं दे बेल भी पनिस तो उनको सजा मिलेगी रिजाई उजिंग अन्लेस का यूज करना है इन प्लेश आप के स्थान पर आपको किसका यूज करना है अलेस का यदि आपने मेरा इफ यह नहीं देखा है तो आप जाकर देख लेना मैंने बहुत अच्छे समझा है कि आप इस अन्ल और वहीं का मतलब होता है यदी आपे यसा कहा गया कि इस यदी के स्थान पर आपको यदी नहीं लगाना है और sentence को फिर इसे लिख देना है, यहनु को क्या लगाना है लगाति प्क्राइब हर आप मतलब आप में होता है यदी और नहीं भी होता है आप यहां देखें आपको यहां पर क्या मिल रहा है यदी और आप यहां पर देखें तो इसका मतलब होता है नहीं तो यदी और नहीं के स्थान पर हमें ओल्री यदी नहीं लगा चुके हैं तो अभी इसी बात ही हटेगा County, È-Simple यह बात है Нआ, आपको Unless लगाना है किस मतलब के सतन पर इस Keep कर अधियर करेकर नहीं होता है, तो एदी और नहीं के जएगे हमने एक साथ लगा दिये यदि नहीं तो क x रूठा दिया और डीनाट डीनाट जो भी यहां पर आए उन को हटाँगे, उनको हटा प्रो परली कुछ निकारना हम बाकी वाले सेंटेंज जो बचे में उनको इसे कैसे रिमेनिंग वाले को लिख देना है विल बी परिवर्तन कोई हमें निकटना है यदि ब cathedral कारी तो परिवर्तन कोते हैं और इसका मतलब भी होता है यदि नहीं फ्रीमें परिवर्तन की कीड़ी विना अपद आपको लगाना होटा तो उनको हटा दो और वापिस से दे वर्क अगर यहां पर से होता न तो यह प्रहज़ेट का भी ध्यान अखना है ां ट्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर्व पी कैसे आएगी लुज़ें सब्जेक्ट के साथ वर्वी कैसे आएगी SINGULAR जिसमें A-C-S लगाऊ लेकिन देख था हमने work लिखा अगर इहांप दी नोट होता तो फिर आप यहांपर क्या करते हैं आप यहांपर वर्वी की सेकड्प देखते हम जो कि था वीक टू इस्टेंड उबहाज जो है खड़ा होने के लिए काफी वीख है यानि वह इतना वीख है खड़ा नहीं हो सकता अब देखिए इतना वीख है इस पर ध्यान मत दीजिए यहां पर सोदेट का यूज करना इसका मतलब होता है इतना की यहनि आपको सेंटेंज को यसा बनाना है कि वह इतना कमजोर है कि वह खड़ा नहीं हो सकता सोदेट वाला वीडियो में ने बना रखा है जो कि आपको आई बटन मिल जाएगा प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते है उसको में अच्छे समझाया लेकिन हम यह समझते हैं आपके पास यह वर्ड है तो टू है एक वेरी है और एक सो है यह सभी जैसे अर्थ में रखतें तो आप इस तू के जाब पर क्या लाए सकते हैं सो लाए सकते हैं क्योंकि आपको सेंटेंस को रिराइट करना है सो का यू बचाव तो इस्टेंड तो तो इस्टेंड पर आप लाएंगे देट तो की जाहाँ पर और फिर आपको यहां पर सब्जेट को देखना कि यह है इसके बाद में आपको यहां पर देखना कि यह प्रजेंड में की पास्ट में तो प्रजेंड में तो फिर आप लाएंगे कें न कोडिंग सब्जेक्ट लगाएंगे फिर आप केन लगाएंगे अगर पास्ट में यह वाज होता है यहां पर तो आप यहां पर लगाते कुड लेकिन अभी जो की प्रेजेंट में हो तो हमने लगाया केन बहद आप लगाएं तो यह वापिस ऑदेट कि यहां पर लगा दिया हमने लगादिया इसके तू लगादो इस तू बो करना पड़े आपिर और प्रूरा आपने रीमूव यहां पर तो आपको सब्सक्राइब ना देखाना तो फिर लागाएं एक एक्जांपल में आपको फि जब गिया आपको 10 सीधा बदलने के लिए दिया जाए तो आपको इस टेंस की helping आप याद होना चाहिए और इस टेंस की helping आप है वाज और वर्ब अब आपके पास यहाँ पर कोई helping up नहीं दिख रही है नहीं दिख रही है तो यह present का indefinite हो सकता है यह past का indefinite हो सकता है क्या फर्क पड़ता है लेकिन यह वर्बे की second form है तो यह past का indefinite है अब आपको इसको किसे मदलना है past की continuous में तो the child के बाद आपको सोचना है यह singular subject के साथ आता है यह plural subject के साथ आता है तो the child के साथ वाज आये के बार आएगा यह आपको decide करना है वह रपे की fourth form आती है तो आपको इसको बना कर मुझे comment बताना है नहीं तो फिर मैं आपके answer के बाद comment करें दूँगा ॥ हो यह त्यरा सब्सक्राइं का की مع Judge करना है जीसके मैं अंंगा होता है जंसे ही यह कून आप करता है और तुरांट उड़ा देता है एस सुने शुझक भर चीजों का लगा द Aurat है am लगाना होता है लेकिन आपके पास तो अलोने सेंटेस दिए वहाम को जून रख उप्योक करना उसकी स्पेंडिकरृत करता है ही स्थार्टर से पराप्ट करता है तो जैसे ही वह सेली प्राप्त करता है वेसे वह उसको स्पेंडिंग करना प्रारम करता है तो जैसे ही हमें लगाना तो आपको लिखना पड़ेगा यहां पर सुनर के बाद एक नियम है कि हमेंसा democrats आती है वह स्टेंस की जिसका सेंटैंस है तो सेंटैंस है आपका present indefinite नहीं कौन से सेंटेंस हिसे सब्सेंट सिंग राप के साथ लगा ये स यह कhetic इटीक है सब्सेंग और तो अधाट है अकि पेट जानना होगे के साथ हेलं यॉप क्या आती है यॉप हो फिलूरल के साथ की ही ईतती के दिए इसके बाद छिल्पम आती है नो सुनर के यॉप हाती है नो सो नर लहाँ यॉज से सपाई ल कि या लगा दिया तो इसके साथ है का EPA को कि नो सुननर्ड डजी एचेल ऴृः फिर आपको देन लागाना तो फिर आप इस वाले सैंटेंज को जो कि सेकर नंबर फाई ये बीवाला सेंटेंज को जोडने के लिए आप इसके भीां लाएं टेन फिर आप लिखेंगे ही इस्टार्ट इस्पेंडिंग इसमें आपको कोई परिवर्तन नहीं करना प्रारम करता है तो ये दोनों सेंटेंस कम्माइन होगा है देखते हैं आपके लेकोर सेंटेंस बच्छा होगा यह देखें राजु राइट केन आइदर विद हेंड इनको आपको सब को रियार्रेंज करना है तो देखो अब आपको बदाता हूं इस टार्टी में तो राजु आएगा और लास्टम आएगा आइदर हेंड अब आपको आपके लिए हैल्प फूल रहा होगा और यदि यह हैल्प फूल रहा है तो आप इसे सेयर करें अपने दोस्तों में और इसे वीडियो में आपके लिए यानि क्लास 12 के लिए था यह स्पेसली यादि को 11 वाला बच्चा भी इसको देख रहा है देन उसके लिए सफिसेंट की वीडियो है टेंद के लिए लेवल थोड़ा हाई है तो टेंद के लिए मैं स्पेसल वीडियो जालूंगा आपके रामर से लेटेट तो आप जरूस को देखेगा मिलता हूं दोस्तों अला इन्फॉर्मिट वीडियो में तब तक लिए ठाटा बाइबाई